अठारह जुलाई को NDA की बैठक में शामिल होने का जो निमंत्रण है वो ओम प्रकाश राजभर को मिला है। bjp अध्यक्ष जेपी नड्डा ने राजभर को न्योता भेजा है। प्रधानमंत्री नरेंद्र modi की अध्यक्षता में NDA की बैठक होनी है। दिल्ली में कल शाम पांच बजे होटल अशोका में यह मीटिंग होनी है, जिसको लेकर के सुभाषपा अध्यक्ष ओम प्रकाश राजभर को भी निमंत्रण मिला है। अठारह जुलाई को NDA की बैठक में शामिल होंगे राजभर। bjp और दिल्ली में कल शाम पांच बजे होटल अशोका में जो है ये बैठक होनी है, जिसमें सुभाषपा अध्यक्ष जो ओम प्रकाश राजभर है उन्हें निमंत्रण मिला है। अठारह जुलाई को NDA की बैठक में ओम प्रकाश राजभर जो है वो शामिल होंगे। bjp अध्यक्ष जेपी नड्डा ने राजभर को भी न्योता भेजा है। प्रधानमंत्री नरेंद्र modi की अध्यक्षता में NDA की बैठक। और हमारे सहयोगी समाप नकवी इस खबर पर अधिक जानकारी के लिए हमारे साथ जुड़ चुके हैं। समाप, कल जो मीटिंग होनी है NDA की प्रधानमंत्री की अध्यक्षता में, उसमें ओम प्रकाश राजभर को भी न्योता भेजा गया है।
जी बिल्कुल, जाहिर है कि आपको बताएं कि ओम प्रकाश राजभर की नज़दीकियां कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी से आ, सपा गठबंधन टूटने के बाद से ही दिख रही थी और कयास लगाए जा रहे थे कि दो हज़ार चौबीस के चुनाव में ओम प्रकाश राजभर NDA के साथ जाएंगे। और दो दिन पहले जो है <laughs> वो उनकी मुलाकात गृह मंत्री अमित शाह से हुई और उसके बाद उन्होंने आनन फानन में इस बात का ऐलान कर दिया कल कि वो NDA का हिस्सा बनने जा रहे हैं और NDA के साथ वो आ, मिलकर दो हज़ार चौबीस का चुनाव लड़ेंगे। ऐसी सूरत में कल ही उन्होंने शाम में ऐलान किया है दोपहर में, और शाम के वक्त उनके पास जेपी नड्डा की चिट्ठी आती है और उसमें साफ तौर पर यह लिखा होता है कि आपको भी उस बैठक में शामिल होने के लिए बुलाया गया है। बहरहाल नरेंद्र modi, प्रधानमंत्री नरेंद्र modi की अध्यक्षता में ये बैठक होगी और उस बैठक में ओम प्रकाश राजभर भी पहुंचेंगे। माना यह जा रहा है कि दो हज़ार चौबीस के चुनाव में ओम प्रकाश राजभर सहित तमाम छोटे दलों को भी साथ लेकर NDA चुनाव लड़ने की तैयारी में है, ताकि भारतीय जनता पार्टी ज्यादा से ज्यादा सीटें जीत सके और आने वाले समय में फिर एक बार उनकी सरकार बन सके।
आपका बहुत बहुत शुक्रिया समाप। और दारा सिंह चौहान आज